So welcome friend in our channel Study with Vishal. मैं मिश्रा सर आज इसी पैसेज ट्रांसलेशन के बीच मैं लेके आ गया हूँ। 2020 का सेट है हमारे पास, ये इंग्लिश का सेट है हमारे पास, पास क्लास 10th का है। तो इसमें फुल डिस्कशन करेंगे, कहाँ से प्रश्न आते हैं, कैसे प्रश्न आते हैं, प्रश्नों का लेवल क्या होता है और कैसे कॉपी लिखें, क्या कुछ इम्पोर्टेंट है, पूरी आपके डाउट्स मैं आज क्लियर करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैंने नाम हटा दिया है क्योंकि यह प्राइवेसी है, मैं शेयर नहीं कर सकता। 2020 का ये सेट है यूपी बोर्ड का, मैं बता दूं आपको यूपी बोर्ड 2020 का ये सेट जो कि आज हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। इंग्लिश सब्जेक्ट देख सकते हैं। इसी तरह आपके Board exam 2021 में इसी तरह पेपर आने वाला है, तो बिल्कुल निश्चिंत होकर आप बैठिए। आपको पता नहीं होगा, इससे पहले आपने बोर्ड के कुछ लोगों ने तो बोर्ड का पेपर नहीं देखा होगा, तो देख लीजिए कि कैसे प्रश्न, कैसा पेपर, सेम टू सेम इसी तरह पेपर आने वाला है। मीन्स प्रश्न चेंज रहेंगे, फॉर्मेट यही होने वाला है। तो आप देख सकते हैं जैसा कि ये पूर्णांक लिखा है, ये 70 नंबर का होने वाला है। जी हाँ, पूर्णांक में बता दूं ये 70 नंबर का पेपर आपको मिलने वाला है। टाइम आपके पास होगा 3 घंटे 15 मिनट का। जी हाँ, 15 मिनट 3 घंटे के अलावा दिया जाता है। टोटल टाइम आपके पास 3 घंटे 15 मिनट का होगा। तो चलिए स्लाइड थोड़ा ऊपर करेंगे और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे नोट लिखा हुआ है। इसका मतलब क्या होता है, देखिए, first 15 minutes are allotted for the candidate to read the question paper. मतलब शुरुआत के 15 मिनट कैंडिडेट को, मींस जो बच्चा एग्जाम देने गया है <clears throat> स्टूडेंट को 15 मिनट शुरुआत के दिए जाते हैं कि वो पेपर को अच्छे से पढ़ ले, समझ ले और तब उसको करना शुरू करे। This question paper is divided into two section A and B. इस question paper को दो सेक्शन में बांटा जाता है, सेक्शन ए और सेक्शन बी। तो इसको आप अच्छी तरह से समझ लीजिए कि पहला जो सेक्शन होता है वो लिटरेचर का होता है, ठीक है, पहला सेक्शन, और दूसरा सेक्शन जो आपके पास होता है वो ग्रामर का होता है। ओके, अगली जो हमारे पास इंस्ट्रक्शंस हम पढ़ रहे हैं, ये आप देख रहे हैं इंस्ट्रक्शंस है। पहला हमने बता दिया कि दो सेक्शन का होता है। All question कंपलसरी होते हैं। ये जो ये देख रहे हैं, from the two section are compulsory. Question आपको कंपलसरी है करने। Marks are indicated against each question. सभी क्वेश्चन के आगे उस क्वेश्चन का नंबर लिखा होता है कि कितने नंबर का ये क्वेश्चन आने वाला है। तो आप हर प्रश्न के आगे मैं आपको दिखाता चलूँगा। Read the questions very carefully, read the questions very carefully before you start answering them. तो इसका मतलब ये हुआ कि read the questions very carefully before you start answering them. Is it clear? सभी प्रश्नों को ध्यान से पढ़ें उनको स्टार्ट करने से पहले। सो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ये हमारे पास सेक्शन ए है, सेक्शन ए, ओके। तो यहाँ पे प्रश्न पहला हमारे पास प्रश्न है, read the following passage and answer the question given below it. नीचे दिए हुए पैसेज को पढ़िए और इनके नीचे आंसर दीजिए। देखिए फुल डिस्कशन होने वाला है क्लास 10th के English paper में। Your brother died because they did not heed my words, they tried to drink water without answering my question. Do not follow them, answer my question first and then you can quench your thirst. This pool belongs to me. I did not take Yudhishthira a moment to understand that there could none other than the words of Yaksh and guessed what had happened to his brothers. <clears throat> It took him no time to see a possible way of bringing them back to life. He said to his he said to his bodiless voice, please ask your question. तो ये देखिए जो यहाँ पे आपके पास ये पैसेज है, ये जो पहला प्रश्न आपके पास आता है वो, अ, आपके सेक्शन ए से आता है, लिटरेचर पोर्शन से आता है। अ, मैं क्लियर कर दूं कि 35 नंबर का पेपर आपका लिटरेचर पोर्शन से आता है, 35 नंबर का पेपर आपका ग्रामर पोर्शन से आता है। तो ये लिटरेचर पोर्शन से आपका प्रश्न आता है। ये जो यहाँ पे पैसेज दिया हुआ है ये पहले चैप्टर से है, वहाँ पे आपको कुछ लाइंस दे दी जाएंगी और उसी के आधार पर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उसको आप देख लीजिए कि write the name of the lesson, lesson का नाम लिखिए, from which the above passage has been taken, जहाँ से ये पैसेज लिया गया है, मतलब उस चैप्टर का नाम लिखिए, उस लेसन का नाम लिखिए जिस लेसन से ये पैसेज, ये लाइंस उठाई गई हैं। Who is the author of the lesson, who is the author of the lesson, इस लेसन का लेखक कौन है उसका भी नाम लिखिए। तो आप बुक देखेंगे तो बुक में जब चैप्टर आप पढ़ना शुरू करेंगे, यूपी बोर्ड क्लास 10th English की मैं बात कर रहा हूँ, तो चैप्टर पहले आपको वहाँ पे मिलेगा और उसके <clears throat> chapter का नाम होगा, उसके बाद वहीं आप देखेंगे तो लेखक का भी नाम होगा, तो इसको आप याद कर सकते हैं। ये बिल्कुल दो नंबर का फिक्स प्रश्न है, ठीक है। तो स्लाइड ऊपर करेंगे। इसी पैसेज से दूसरा प्रश्न पूछा जाता है दो नंबर का, Who was the owner of the pool, why did the four brothers of Yudhishthira die. Who was the owner of the pool, pool का मालिक कौन था, उस तालाब का मालिक कौन था। And why did the four brothers of Yudhishthira die, और युधिष्ठिरा के चारों भाई कैसे मरे। तो ये प्रश्न आपके पैसेज से पूछा जाएगा। ये चीज़ आपको पैसेज पढ़ना है, इसके लिए आपको अच्छे से लेसन तैयार करना पड़ेगा। अगर आप चाहेंगे तो उस पर भी वीडियो हमारे चैनल से प्रोवाइड कर दी जाएंगी। अगर आप कमेंट करके ये हमें बता दें कि आपको किस टॉपिक पे चाहिए वीडियो, वो वीडियो आपको तीन से चार दिन के अंदर जल्द से जल्द प्रोवाइड कर दी जाएंगी। इस चैनल पे पूरा कंटेंट डाला जाएगा। मैं जहाँ जहाँ जो जो पेपर बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें आपको लास्ट फरवरी तक धीरे धीरे हम डाल रहे हैं। डेली एक वीडियो हमारे आते हैं इंग्लिश के, तो इसलिए मैं सारा कंटेंट इस पर डाल दूंगा, इसलिए आप बिल्कुल बने रहिए। उसके बाद आपके पास दूसरा प्रश्न आता है, answer one of the following question in about sixty word. इसमें से आपको दूसरे प्रश्न जो आपके पास होता है, इसमें आपको लिटरेचर से पूछा जाता है, प्रोज सेक्शन से पूछा जाता है। आपने पढ़ा होगा कि आप English class tenth UP board में अगर हैं तो उसमें प्रोज, पोएट्री और सप्लीमेंट्री रीडर, ये तीन चीज़ें ये लिटरेचर पोर्शन से आती हैं। तो ये इसमें से आपको प्रोज सेक्शन से दो लॉन्ग आंसर लिखने होते हैं जो कि सिक्सटी वर्ड होती है उनकी शब्द सीमा। इसमें से आपको दो हो रहते हैं, उसमें से आपको एक करना है, बहुत इजी पोर्शन है। इससे आप अगर बीस बाईस प्रश्न तैयार कर लेते हैं तो आपको यहाँ से आपको दोनों प्रश्न बन जाएंगे, जबकि आपको करना एक ही है। तो मतलब ये बहुत आसान होने वाला है। हमारी एक सीरीज आएगी लॉन्ग आंसर पे इसी चैनल पे, तो अगर आप नोटिफिकेशन ऑन रखेंगे तो सीरीज मिल जाएगी। पंद्रह क्वेश्चन हम इसमें डालेंगे, पंद्रह से बीस क्वेश्चन, दस से बारह से पंद्रह क्वेश्चन इसमें डालेंगे लॉन्ग आंसर के, जहां से आपकी ये, ये चार नंबर फिक्स होने वाले हैं। तो ये देखिए पहला प्रश्न है, Why was Yaksha pleased with Yudhishthira and what did he do then. Second question हमारे पास है, What made Lencho write to God, what was its result. तो मैं बता दूं ये जो आपके पास प्रश्न है फर्स्ट लेसन से है, ये आपके पास सेकंड लेसन से है। देखिए हमारे चैनल पे वीडियो पड़े हैं, पहले आप देख लीजिए कि 2021 Board exam के लिए कौन से चैप्टर कट चुके हैं, मतलब थर्टी परसेंट जो सिलेबस रिड्यूस हुआ है उसके बाद आप पढ़िएगा, जो कट चुका है उसको बिल्कुल मत पढ़िएगा। ये दो हज़ार बीस का पेपर है जिसमें से कुछ नहीं कटा है, हंड्रेड परसेंट है। पेपर का फॉर्मेट आपका यही होने वाला है, प्रश्न बदले रहेंगे। मैं आपको फिर से इस चीज़ को बार बार इंडिकेट कर रहा हूँ कि पेपर का फॉर्मेट यही होने वाला है, प्रश्न बदले रहेंगे, तो इस चीज़ को आप बिल्कुल दिमाग में रखिएगा। तो ये चीज़ आप जैसा कि आपने देखा प्रश्न नंबर दो में आपको दो क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जिसमें से आपको एक क्वेश्चन करना है, चाहे आप ये कर लीजिएगा ऊपर वाला, चाहे ये कर लीजिएगा, जो आपको आसान लगेगा। साठ वर्ड में आप लिख देंगे, चार नंबर आपके फिक्स होने वाले हैं।
चलिए अगला हमारे पास है answer two of the following question in about 25 word each. ये जो आपके पास प्रश्न पूछा जाता है ये भी आपके प्रोज सेक्शन से ही पूछा जाता है। ये शॉर्ट आंसर पूछा जाता है जिसमें आपको दो प्रश्न करते करने होते हैं, दो दो चार नंबर इसमें आपके कंफर्म हो जाते हैं। पहला है what did the old merchant do all his life, बूढ़े व्यापारी ने अपने पूरी ज़िंदगी में क्या किया। What did the jailer say to Socrates before giving him a cup of poison, तो एक <clears throat> कप का पॉइजन देने से पहले जेलर ने सोक्रेट से क्या कहा। ये चैप्टर्स आपके प्रो सेक्शन से यहाँ से प्रश्न उठते हैं, शॉर्ट आंसर होता है आपके पास। यहाँ पे मैं बता दूँ, एक मिनट, ये तीन प्रश्न आपके पास होते हैं जिसमें आपको चाहे दो ये कर लीजिए, चाहे दो ये कर लीजिए, चाहे एक ये और एक ये कर लीजिए। इनमें तीन में से ये एक दो तीन में से आपको दो करने होते हैं जो ज़्यादा आपके आसान होते हैं। ठीक है, स्लाइड ऊपर करते हैं। फोर्थ क्वेश्चन हमारे पास है what did match the words of list A with their meaning in list B. आपके पास ये दो लिस्ट है, ये लिस्ट बी है, यहाँ से आपको सिमिलर वर्ड मिलाने होते हैं, जैसे रिलक्टेंट का अनविलिंग होगा, इसी तरह इस चारों का इसमें से आपको मिलाना होता है। ठीक है, तो ये यहाँ से आपके चार नंबर ये भी फिक्स हो जाते हैं। देखिए ऐसा कुछ नहीं है, अब आप पेपर देख के इस चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पैसेज भी आपके पूरे चैप्टर के अंदर से कहीं से भी पूछा जा सकता है। लॉन्ग क्वेश्चन आपको एटलीस्ट 12 से 15 तैयार करने पड़ेंगे। अगर आप कहेंगे तो इसके वीडियो जल्द ही प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, नहीं तो हम लास्ट तक तो कर ही देंगे। अगर आप जिस टॉपिक पे वीडियो तुरंत चाहते हैं आप कमेंट कर सकते हैं। तो अगला प्रश्न, read the following lines of poetry and answer the question given below it. अब ये भी प्रश्न आपका जो पूछा जाता है वो पोएट्री सेक्शन से, लिटरेचर सेक्शन ए में लिटरेचर है, सेक्शन बी में ग्रामर है। सेक्शन ए में लिटरेचर पोर्शन में प्रोज, पोएट्री और सप्लीमेंट्री होती है। तो ये जो आपका पांचवा प्रश्न होता है, देखिए चार प्रश्न जो मैंने बताए वो आपके प्रोज सेक्शन से आते हैं, पांचवा प्रश्न ये आपके पोएट्री सेक्शन से आने वाला है। तो यहाँ पे आपको चार लाइन की पोयम दी हुई होती है, उसके बाद उसी पोयम से आपको कुछ प्रश्न लिखने होते हैं, वहीं से आपको उसी चार लाइन में से आपको आंसर मिलेगा, तो उसका आंसर आपको लिखना होता है। जैसे दिया है life is real, life is earnest and the grave is not its goal, dust thou art to dust returnest, was, was not spoken of the soul.
सोल मतलब आत्मा होती है। पढ़ेंगे, मैं पोएट्री भी डालूंगा, इस पर पोएट्री डालूंगा, सेंट्रल आइडिया डालूंगा, long answer, short answer, supplementary, narration, passivise, passage, unseen passage, essay, application, letter, ये हर एक चीज़ इस चैनल पे डाली जाएगी। और एटलीस्ट समझ लीजिए पूरा कंटेंट अवेलेबल होगा, आप उसको बिल्कुल देखते रहिए, पूरी चीज़ अवेलेबल होगी, पूरी चीज़ रियल होने वाली है और एक ठोस होने वाली है। एक ठोस कदम 2021 के लिए हम उठा रहे हैं, Study With Vishal Singh के माध्यम से आपको प्रोवाइड की जाएंगी। अब जैसे देख लिया आपके पास पहला प्रश्न आया है पोएट्री से, what is the life and what not its goal. तो इसी चार लाइन में से आपको उत्तर लिखना है। जैसे थोड़ा डिफाइन कर दूं, जैसे आप डरे ना, तो ये दिया है कि what is life, life क्या है, तो life, life is real and life is earnest. What is not its goal, इसका गोल क्या नहीं है, ठीक है। तो आप वहाँ पर उत्तर लिखेंगे grave is not its goal, and ये भी लिख सकते हैं आप कि the goal of life is not only the grave. तो इसी से बना के लिखना है, एज it आपको कॉपी करना है। जब मैं बताऊंगा पोएट्री बहुत ईजी लगने वाला है आपको। उसके बाद आपके पास दूसरा प्रश्न है what is the life. दूसरा प्रश्न मैं थोड़ा स्लाइड ऊपर कर लूँ, what is not spoken of the soul, ठीक है। ये दूसरा प्रश्न आपको, ये दो दो नंबर के प्रश्न आपके पास आते हैं। उसके बाद give the central idea of one of the following poems, ये आपके पास दो पोएम दी हुई हैं, इसमें से आपको सेंट्रल आइडिया लिखनी होती है। सेंट्रल आइडिया एटलीस्ट आप थोड़ा सा लिखना होता है, एटलीस्ट मान के चलिए 40 वर्ड का अगर आप लिखते हैं, 40 से 50 वर्ड, तो आपको 3 नंबर यहाँ से कंफर्म मिल जाते हैं, ठीक है। तो इसकी भी सीरीज इस चैनल पे अवेलेबल करा दी जाएगी। आपको 2 से 3 मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया बता दी जाएंगी, लिखने का तरीका बता दिया जाएगा, उसको समझा दिया जाएगा। सो, उसके बाद <clears throat> सेंट्रल आइडिया इस प्रश्न में, उसके बाद इसी में आप चाहे सेंट्रल आइडिया लिखें, चाहे आपके पास ऑप्शन होता है write 4 lines from one of the poems given in your text book, do not copy out of the line given in the question paper. इसका मतलब क्या होता है, ये जहाँ से जैसे आपको ये देखिए सेंट्रल आइडिया आपको दिया गया ना ये, तो चाहे उसको करिए चाहे ऑप्शन में है, और चाहे इसको कर लीजिए, अपने बुक से 4 लाइन की पोएम लिख दीजिए, लेकिन इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, जो चीज़ जैसे आपको यहाँ पे पैसेज में दी गई है ना 4 लाइन, ये तो ये जो 4 लाइन आपको दी गई है ये भी तो पोएम ही है, तो आप इसको आप छाप दें इस वाले प्रश्न में, इस वाले, इस वाले प्रश्न में 4 लाइन वही उठा के, तो उसको आपको नहीं लिखना है। इसके लिए स्पेशल इंस्ट्रक्शंस दिया गया है, do not copy out the line in the question, कि जो question paper में 4 लाइन दी गई है उसको आप कॉपी नहीं करेंगे, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। स्लाइड चलिए ऊपर करते हैं।
उसके बाद हमारे पास ये सातवां प्रश्न जो है, answer two of the following question in about 25 word each. नीचे दिए हुए प्रश्नों में से दो करने हैं आपको, जिनकी शब्द सीमा अधिकतम 25 वर्ड होनी चाहिए। दो दो नंबर के, ये चार नंबर का टोटल यहाँ से आपका क्लियर हो जाएगा। तीन प्रश्न आपको दिए रहेंगे, वहाँ से आपको दो करना होगा। जैसे ये ये सप्लीमेंट्री से आता है, मैंने बताया था कि सेक्शन ए लिटरेचर पोर्शन में से प्रोज, पोएट्री और सप्लीमेंट्री होता है, तो ये सप्लीमेंट्री से आता है। बहुत ईजी है, इसमें आप बीस, पंद्रह बीस आपको क्वेश्चन तैयार करने होते हैं, चार नंबर आपका फिक्स हो जाता है। इसकी भी सीरीज चैनल पर डाल दी जाएगी जल्द से जल्द। उसके बाद बात करें अगर आठवें प्रश्न की, तो आठवां प्रश्न आपके पास इस प्रकार होता है, point out true and false in the following statement. जैसे ये, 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 ठीक है, तो ये चार आपके पास हैं, इनको बताना है कि ट्रू है कि फॉल्स है। इसको लिखना है आपको अपने आंसर शीट में, और उसके आगे अगर ट्रू है तो लिख देंगे आप ट्रू, अगर फॉल्स है तो आप लिख देंगे फॉल्स। तो is it clear? Okay. आपके पास जो ये नौवां प्रश्न होता है, अगले प्रश्न की ओर बढ़े। नौवां प्रश्न, select the most suitable alternative to complete the following statements. तो एक ये आ, इसको बोले तो ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न भी बोल सकते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी बोल सकते हैं। ये प्रश्न आपको होता है, Edison was fond of, Edison शौकीन थे किसके थे, स्टोरी सुनाने के, कि पतंग उड़ाने के, कि एक्सपेरिमेंट करने की, कि पिकनिक पे जाने के। तो वो एक्सपेरिमेंट करने के शौकीन थे। जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो आप जान जाएंगे, अगर आपने चैप्टर पढ़ा है तो आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो भी इसकी सीरीज आपको मिल जाएगी ट्रू फॉल्स की। तीस चालीस ट्रू फॉल्स आपको याद करने हैं, आपके कंफर्म हो जाएंगे यहाँ से। कितने नंबर, चार नंबर। तो देखिए बहुत ईजी है क्लास टेंथ इंग्लिश में स्कोर करना। देखिए जैसा कि मुझे पता है कि सत्तर नंबर का पेपर बनता है यूपी बोर्ड में, थर्टी नंबर आपके इंटरनल जाते हैं, मतलब प्रोजेक्ट वर्क स्कूल से जाता है। तो थर्टी नंबर में अगर आप थोड़ी सी मेहनत कर दिए तो आप सिक्सटी एट एंड सिक्सटी नाइन और यहाँ तक कि सेवेंटी भी स्कोर कर सकते हैं। तो आप रिटर्न में पूरा का पूरा मार्क्स गेन कर सकते हैं, बहुत ईजी है। स्लाइड ऊपर करेंगे, जैसे हमारे पास दूसरा ये मल्टीपल है, the judgement seat of King Vikramaditya was made of. King Vikramaditya की जो जजमेंट सीट थी वो किससे बनी थी, किस धातु से बनी थी, सिल्वर, गोल्ड, स्टोन, वुड, वो चीज़ आपको बतानी है। उसी प्रकार आपके पास तीसरा प्रश्न है, the king could not sit on the seat judgement because. चार ऑप्शन है, इसमें से आपको एक टिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपके पास इसी में डी प्रश्न नंबर है, ये भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, सप्लीमेंट्री से आता है, इसको आपको करना होता है। अगली स्लाइड पे आएंगे। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड मैं खोल चुका हूँ, जो कि मैं आपको बता दूं सेक्शन बी की है, सेक्शन बी की है do as indicated against each of the following statement. तो each of the following statement indicated against, against मतलब क्या होता है, सामने, इंडिकेटेड मतलब प्रदर्शित किया गया है, तो उसके सामने प्रदर्शित किया गया है कि आपको अगले प्रश्नों में करना क्या है। तो जैसे ये देख लीजिए कि they great respect there should for elder है भी आपके पास एक सेंटेंस है जो कि अस्त व्यस्त है। Frame a correct sentence by reordering the word. Reordering मतलब, रीऑर्डरिंग मतलब एक ऑर्डर में, जैसे, जैसे राम घर जाता है तो राम गोज टू होम होता है, गोज होम राम टू, इस तरह आपको दिया रहेगा। आपको स्ट्रक्चर तो सेंटेंस का पता होता है कि कहाँ सब्जेक्ट होता है, कहाँ हेल्पिंग वर्ब होता है, तो ये चीज़ आपको बिल्कुल स्ट्रक्चर में लगानी होती है। यहाँ आपकी ये दो नंबर का आपका फिक्स प्रश्न होता है, इसमें ऑप्शन बिल्कुल नहीं होता, आपको करना ही करना होता है। अगला प्रश्न, did you complete your work yesterday, ये वॉइस चेंज करना है, ये एक्टिव वॉइस में है, आपको पैसिव वॉइस में लिखना है। तो अगर आपको पैसिव वॉइस नहीं आता तो इस चैनल में सीरीज पैसिव वॉइस की पूरी डाली जाएगी, डिटेल से डाली जाएगी, जहाँ से आपको अगर आप नाइन्थ में हैं या किसी यूपी बोर्ड के साथ किसी स्टेट बोर्ड में हैं या टेंथ में हैं, इलेवेंथ में हैं और ट्वेल्थ में हैं, तो आपके ट्वेल्थ तक की चीज़ें काम देने वाली हैं पैसिव वॉइस। और हर साल हर बोर्ड में यहाँ से प्रश्न पूछे ही जाते हैं, दो से तीन नंबर के, किस कहीं दो नंबर का होता है, कहीं तीन नंबर का होता है, कहीं एक नंबर का, कॉम्पिटेटिव तक में ये प्रश्न आपको पूछा जाता है। तो अभी चैनल पे एक सीरीज डाल दी जाएगी पैसिव वॉइस की, उसको आप देख लीजिएगा। देखिए बारी बारी से अब जल्दी से जल्दी, ऐसा कुछ नहीं है कि आप एक रात पढ़ के इतना स्कोर कर लो, इतने प्रश्न पढ़ के इतना स्कोर कर लो। इस चैनल पे सारा मटेरियल आपको प्रोवाइड कराया जाने वाला है, लेकिन धीरे धीरे। अगला देखिए, Mohan said to me are you waiting letter, इसको आपको इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना है नरेशन में। तो नरेशन आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा है तो इसकी भी सीरीज आपको मिल जाएगी। तो यहाँ से दो नंबर के प्रश्न आपको मिलते ही मिलते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है दे, फिर स्पेस छोड़ा गया है, वर्किंग हार्ड फॉर फाइव मिनट्स। तो आपके पास बी वर्ब लिखना है, यहाँ पे कौन सी वर्ब आएगी, ठीक है, फॉर फाइव। तो यहाँ पे आप जैसा देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लिख सकते हैं कुछ भी, जैसे आप लिख दीजिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको बी वर्ब यूज करना है। तो सेंटेंस के हिसाब से तो मैं यहाँ बता भी दूंगा तो आपको समझ में नहीं आया हो, नहीं आएगा अगर आपने पढ़ा नहीं होगा। तो यहाँ पे आप फिर लिख सकते हैं हैव बीन। Have been क्यों क्यों लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए टाइम की बात की गई है ना, तो किस सेंटेंस में आएगा। इसको आप कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पे आप जैसे आप लिख दीजिए हैड बीन, तो सिर्फ आप ऐसा लिखेंगे कि आ, हम बात करते हैं जैसे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में टाइम की बात करते हैं, तो उसी का आप यहाँ पर वर्ब यूज़ करेंगे। इसको आपको इंडिकेट किया गया है कि बी वर्ब आपको यूज़ करना है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे।
Choose a correct preposition from the ones given below the sentence, fill in the blanks. I agree, यहाँ पे स्पेस दिया गया है, योर प्रपोजल, तो यहाँ पे आपको बताइए कि विथ लगेगा कि टू लगेगा कि बाई लगेगा, तो यहाँ से आपको ये दो नंबर का प्रश्न आता है। उसके बाद कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंस को पूरा करना होता है। If you work hard you will get success, हम यहाँ पे लिख सकते हैं, अगर तुम परिश्रम करोगे तो तुम सफल हो जाओगे। तो ये भी बहुत इजी टॉपिक है क्लास टेंथ इंग्लिश के लिए, इसको भी आप कवर कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अगला प्रश्न होता है complete the spelling of the following word, जो कि एक नंबर की होती है, आधा आधा नंबर आपको दोनों में मिलता है, ये पहला ये दूसरा ये। तो जैसा कि आपको जे दिया गया है, उसके बाद स्पेस है, फिर एस टी, फिर स्पेस सी ई, तो इसको आपको भरना है। तो जे दिया गया है, स्पेस है, तो फिर यहाँ एस भरेंगे, फिर एस टी दिया गया है तो आई सी ई, जस्टिस, जस्टिस मतलब न्याय होता है। बहुत ईजी है, मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा। जैसे डी आप यहाँ पे देख लीजिए, स्पेलिंग भरना है, ये ये खाली है तो यहाँ डी दिया गया है, उसके बाद आई भरेंगे तो ये डिसिप्लिन है, ठीक है। तो ये भर दीजिए, अगर आप इसको कर लेते हैं तो एक नंबर ये भी आपका कंफर्म हो जाने वाला है। उसके बाद punctuate the following using capital letter wherever necessary, तो इनको पंचुएशन आपने पढ़ा होगा, ये आपको रूल लिखना है कि पहला एटलीस्ट कैपिटल से होना चाहिए, कहाँ फुल स्टॉप लगेगा, कहाँ एक्सक्लेमेटरी मार्क लगेगा, कहाँ क्वेश्चन मार्क लगेगा, कहाँ कॉमा लगेगा, कहाँ डबल इन्वर्टेड कॉमा लगेगा, तो कहाँ क्या यूज़ होगा पंचुएशन में, ये आपको लिखना हुआ होता है, इसको आपको सिस्टम से बनाना होता है। उसके बाद हम बढ़े अगले प्रश्न पे। तो ये जो टॉपिक देख रहे हैं आप, ये जो इस समय सीरीज़ डाली जा रही है Study With Vishal Singh के माध्यम से, translate the following into English, यही पैसेज की सीरीज चल रही है, पाँच सात पार्ट डाल दिए गए हैं, तो उनको आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके चेक करके देख सकते हैं। इस देख लीजिए, इसी तरह मैं डाल रहा हूँ और एज इट इसी तरह आते हैं, तो ये सारी चीज़ें कवर कर दूंगा। फिर आप उठाएंगे तो आपको पैसेज हमारे चैनल में जो डाली गई है उसके अंदर से ही मिलेगा, लेकिन आपको एटलीस्ट साठ सत्तर परसेंट तो पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, मेहनत थोड़ी तो करनी पड़ेगी। तो ये ट्रांसलेशन है कि ईमानदार व्यक्ति सदैव न्याय और सच्चाई के पथ का अनुसरण करता है, वह कभी किसी को धोखा नहीं देता। ईमानदारी सच्चे सुख और शांति का स्रोत है, उसके लिए ईमानदारी से सबसे। तो ये मत आप सोचिएगा कि आपको ट्रांसलेशन आता है तो आप इसको कर लेंगे। यहाँ पे कुछ स्पेशल यूजिंग की जाती है जो हम अपने चैनल पे एक एक वर्ड की मीनिंग फिर इसको ट्रांसलेट करते हैं, फिर लास्ट में डिफ़िकल्ट वर्ड की मीनिंग बताते हैं, फिर ट्रांसलेट करते हैं। तो इस तरह मैंने सारे वीडियो डाल दूंगा, पाँच छः वीडियो डाले जा चुके हैं और सारे वीडियो डाल दिए जाएंगे। उसको आप चेक करके यहाँ से आप अपने चार नंबर कंफर्म कर सकते हैं। उसके बाद write an application to the principal of your college requesting him to grant you full fees concession, do not write your name and roll number. चार नंबर का ऑप्शन होता है आपके पास। इसी प्रश्न में write a letter to your father requesting him to send you one thousand rupees to buy books, do not write your name and address. तो इज इट क्लियर? देखिए यहाँ पे क्या होता है कि ये जो आपके पास एप्लीकेशन लिखना होता है, अपने प्रिंसिपल को एप्लीकेशन लिखना है, फिर कॉलेज कॉलेज के प्रिंसिपल को रिक्वेस्टिंग, आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं उनसे कि आपको फील में फीस में आपको फुल कंसेशन दे दिया जाए। याद रखिएगा, आप अपने बोर्ड कॉपी में अपना नाम और रोल नंबर बिल्कुल मत लिख के आइएगा, सिर्फ वहाँ पे आप स्पेस कर दीजिएगा, नेम डाल के फिर स्पेस कर दीजिएगा। तो एप्लीकेशन लिखना बहुत ईजी है। पाँच से छः ऐसे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन हैं जिनको आप अगर तैयार करते हैं तो क्लास टेंथ यूपी बोर्ड के साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड जितने भी हैं वहाँ पे आपको ये काम देने वाला है। तो अगर आपको ये चीज़ देखनी है तो हमारा जो पैसेज का इस समय ट्रांसलेशन, पैसेज ऑफ ट्रांसलेशन या बोलते हैं ट्रांसलेशन पैसेज की जो सीरीज चल रही है, ये वाली सीरीज भी हम ट्रांसलेशन को डाल रहे हैं अपनी सीरीज, पैसेज ट्रांसलेशन की सीरीज। इसके बाद हम एसे पर सुपर सीरीज ऑफ एसे डालेंगे, उसी में एप्लीकेशन रहेगा। तो वहाँ से हम आपको ये आप देख सकते हैं, ये चार नंबर का फिक्स आता है। उसके बाद हम इसके बाद देखिए पैसेज ट्रांसलेशन कंप्लीट होने के बाद हम अपने चैनल पे इंग्लिश ग्रामर का जो पोर्शन है उसमें से हम इंपॉर्टेंट ऐसे डालेंगे पाँच से छः, जहाँ से आपको छः सात नंबर क्लियर हो जाने वाले हैं। उसके बाद हम एप्लीकेशन डालेंगे चार से पाँच, वो भी आप बहुत चार से पाँच क्या है, दस बारह मिनट का एक वीडियो होगा, आप तीन चार दिन उसको लगातार कर लीजिएगा, वहाँ से आपके नंबर कंफर्म हो जाते हैं। लेटर भी डालेंगे, दोनों चीज़ कंफर्म कर लीजिए, एक आपको लिखना है तो एक तो आपका स्ट्रांग हो ही जाएगा। अगली स्लाइड पे आते हैं। तो write a composition on one of the following topics in about sixty word point are given below for each topic to develop the composition. इसका मतलब आप समझ लीजिए ये है एसे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके बाद जो हमारी सीरीज आएगी इंग्लिश ग्रामर में वो सुपर टेन नंबर की सीरीज होगी, इसी नाम से हम डालेंगे। सुपर टेन नंबर की जो सीरीज होगी Board exam के लिए पक्का होने वाली है यूपी बोर्ड के लिए। साथ ही यूपी बोर्ड में तो ये दस नंबर का होगा, लेकिन अदर स्टेट बोर्ड में एक नंबर कम या एक नंबर ज़्यादा होगा। तो सभी स्टेट के बच्चे इसको देख सकते हैं, किसी भी स्टेट बोर्ड में हैं आप तो इसको देख सकते हैं। एसी की जो हम सीरीज डालने वाले हैं, a visit to a holy place, introduction आपको लिखना है। तो एसे लिखने का पूरा तरीका, इसको आप अभी बिल्कुल डरिए मत, मैं पूरी सीरीज डालूंगा इस पर, पूरा एक एक पॉइंट बताऊंगा ऐसे कि कैसे लिखे जाते हैं, कौन कौन से ऐसे Board exam में ज़्यादा पूछे जाते हैं, कितना आप तैयार कर लेंगे तो आपसे बन जाएगा। लिखने का तरीका, फॉर्मेट, सारी चीज़ें क्लियर करूंगा। सिर्फ छः से सात ऐसे में समझ लीजिए चीज़ बिल्कुल आप निष्फिक्र रहिए यहाँ से। तो इसके बाद ये आपको ऐसे मिलता है, ऑप्शन दिया जाता है, जैसा आप देख सकते हैं ये कई ऐसे आपको मिलेंगे। जैसा आप देख लीजिए ये आपको मिलेगा the annual function of your college, ये हेडिंग लगा के आपको लिखनी होती है। तो तीन तीन ऑप्शन मिलते हैं आपको यूपी बोर्ड क्लास टेंथ के अंदर। आ, कुछ स्टेट बोर्ड का नियम दूसरा है, कुछ दो देते हैं, कुछ चार देते हैं, उसमें से करना होता है। आता सब में है, इतना आप कंफर्म रहिए। ऐसे जो पूछा जाता है वर्ड लिमिट थोड़ी ज़्यादा हुई, लेकिन मैं यूपी बोर्ड की अगर बात करूँ तो उसमें साठ नंबर का पूछा जाता है और ये छः नंबर का यूपी बोर्ड में पूछा जाता है। लेकिन इतना आप कंफर्म रहिए, हर स्टेट बोर्ड में चीज़ पूछी जाती है। थोड़ा मार्क्स कम होगा, थोड़ा वर्ड्स ज़्यादा होगा, लेकिन आप अगर यहाँ से सीख लेते हैं तो आपको हर जगह काम देने वाली है।
अब चलिए हम बात करेंगे लास्ट प्रश्न की ओर कि read the following passage carefully and answer the question set theorem. Patience is better than wisdom and ounce of patience is worth a pound of brains and then praise patience, but only a few can practice it. It is a medicine which is good for all disease, but it's not easy. Garden that grow herbs to make it. उसके बाद उसी का ये आधा पोर्शन यहाँ है। With many people are born crying, live complaining and die disappointed. They think every other person's burden to be light and their own fathers to be heavy as lead. In reality it is their fancy rather than their fate that makes thing go so. तो ये चीज़ आपको कुछ हेडिंग होती है, पैसेज होता है, अनसीन पैसेज मैं आपको बता दूं ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूपी बोर्ड क्लास 10th के लिए। अनसीन पैसेज जहां से आपके ये 6 नंबर कंफर्म हो जाने वाले हैं। आप देख सकते हैं 3 नंबर का एक प्रश्न होता है और 3 नंबर का दूसरा प्रश्न आता है। तो ये अगर आप इसको भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल पे मैं बता दूं सारी चीज़ें सीरीज डाली जाएंगी। आप मान के चलिए लॉन्ग आंसर की जो सीरीज है वो भी डाली जाएगी हमारे Study With Vishal Singh के माध्यम से। शॉर्ट आंसर की भी सीरीज डाली जाएगी, बिल्कुल आप कंफर्म रहिए इस चीज़ से। उसके बाद पोयम जो है वो 4 नंबर की आती है वो भी डाली जाएगी। सेंट्रल आइडिया देखिए यहाँ पे आपको सुपर मोस्ट इंपॉर्टेंट दिया जाएगा, सिलेबस फुल नहीं डाला जाएगा। 50 से 50% 60% आपको पढ़ना ही देखो बच्चों पड़ेगा, इतना तो आप पढ़ेंगे तभी आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, कंफर्म मार्क्स आएंगे, आप लिख के आएंगे। तो ठीक है, सेंट्रल आइडिया जो कि 3 नंबर में आती है ये भी डाली जाएगी, तो ये चीज़ आपको डाली जाएगी। उसके बाद सप्लीमेंट्री से शॉर्ट आंसर आता है वो भी आपको इसमें डाल दिया जाएगा चैनल पे हमारे। एसे जो कि 6 नंबर में आता है वो भी डाल दिया जाएगा। अप्लीकेशन जो कि 4 नंबर में आता है वो भी डाल दिया जाएगा। लेटर जो कि 4 नंबर में आता है वो भी डाल दिया जाएगा। ट्रांसलेशन ऑफ पैसेज जो कि 4 नंबर का आता है वो हमारे चैनल पे अभी चल रहा है, 4-5 वीडियो अपलोड हो चुके हैं उसके, अब 20 से 22 वीडियो डलेंगे उसके। उसके बाद अनसीन पैसेज जो कि ये लास्ट प्रश्न आपने देखा ये भी हमारे चैनल पे डाल दिया जाएगा। उसके बाद आपने देखा नरेशन जो कि 2 नंबर का आता है वो भी हमारे चैनल पे डाल दिया जाएगा। पैसिव वॉइस जो कि 2 नंबर की आती है वो भी हमारे चैनल पे डाल दी जाएगी। तो देखिए कोई चीज़ छूटने नहीं वाली है, सारी चीज़ें छूट, अ, अगर आप छोड़ देंगे तो फिर आपको नुकसान होगा, बिल्कुल आपको इतना पढ़ना पड़ेगा। तो अगर आप हमारे चैनल से पढ़ाई कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो बहुत ही ईजीएस्ट वे से हम आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे। स्लो मोशन से थोड़ा-थोड़ा देंगे, बट जितना देंगे उतना आप डेली करिए, डेली हमारे वीडियो देखिए। सो थैंक यू फ्रेंड्स, ये था previous year का वीडियो जिससे आपको जानकारी हो जाए।